Hello book buddies, कैसे हैं आप सब? I hope all of you are doing great. दोस्तों, ertugrulghazi has taken our nation by storm. जहां देखो वहां इस ड्रामे के पोस्टर्स नजर आते हैं, टी शर्ट्स नजर आती हैं, ऑनलाइन वीडियो क्लिप्स नजर आते हैं, and even for that matter कुछ लोगों ने तो अपना हुलिया भी एंजिन अल्तान और तुर्गुत जैसा बना लिया है। अब एंटरटेनमेंट के हवाले से देखें तो ये सुपरफिशियली अनहार्मफुल नजर आता है, लेकिन इसका साइकोलॉजिकल, बिहेवियरल और कल्चरल इंपैक्ट बहुत बड़ा है। हम एक ऐसे कल्चर को इम्बाइब करने की कोशिश कर रहे हैं जो सिरे से हमारा है ही नहीं। इससे ज्यादा कंसर्निंग बात यह है कि जहां वेस्ट मार्स यानी मरीख पर जाने की बातें कर रहा है, इनफैक्ट वहां पहुंच गया है, हम लोग आज भी उन जंगों और लड़ाइयों को एंजॉय कर रहे हैं जिनका Pakistan की हिस्ट्री से कोई वास्ता नहीं है। इसी हवाले से Pakistan के नामवर साइंसदान और scholar डॉक्टर Pervez Hoodbhoy ने रिसेंटली डॉन में एक आर्टिकल पब्लिश किया जिसका टाइटल है इन्वेंटिंग कल्चरल नॉस्टैल्जिया। आज हम इन्हीं के साथ इनके आर्टिकल पर चर्चा करेंगे। अस्सलाम वालेकुम एंड welcome doctor साहब।
वालेकुम सलाम।
सबसे पहला सवाल डॉक्टर हुदभाई मेरा आपसे ये है कि क्या ertugrulghazi जैसे ड्रामों से हमारी यानी Pakistanis की इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट हो सकती है जिसकी हमें शदीद जरूरत है?
पहली बात तो ये कि ये हकायक तारीख़ी हकायक पर मबनी नहीं है, ये हिस्टोरिकल फिक्शन है। ertugrulghazi के बारे में बहुत कम मालूम है। टर्किश हिस्ट्री में भी उसके ऊपर सिर्फ दो या तीन सफ़े लिखे गए हैं। हमें ये नहीं पता कि उसने कौन-कौन सी जंगें लड़ी, क्यों लड़ी, उनका अंजाम क्या हुआ, कि असल हकायक क्या हैं। तो इसका मकसद तारीख़ पढ़ाना नहीं है, इसका मकसद है कि एक ख़ास किस्म के कल्चर को जन्म देना। और यही वजह है कि इमरान ख़ान ने पीटीवी से ये कहा कि इसका उर्दू में तर्जुमा होना चाहिए, और यही वजह है कि आज ये इतना ज़्यादा देखा जा रहा है। तो इसमें ख़ास मॉडल है, और वो मॉडल ये है कि जब भी हम ईमान की रस्सी थामे हुए होते हैं और हाथ में तलवार होती है और घोड़े पे सवार होते हैं, तो उस वक्त हमारी फ़तह होती है, तभी हम अज़ीम बने। और अगर वही ज़माना लाया जाए दोबारा से तो फिर अज़ीम हो जाएंगे। तो ये जो बाद में ज़वाल आया वो फिर इसीलिए कि हम अच्छे मुसलमान नहीं थे, कि हमने दुश्मनों को ज़ेर नहीं किया, उनकी गर्दनें नहीं काटी। तो इसका मकसद एनलाइटनमेंट नहीं है, खिरद अफरोज़ी नहीं है। इसका मकसद ये है कि एक मॉडल ऑफ बिहेवियर कायम किया जाए। और यही वजह है कि आखिर जो हमारी रियासत है, जिसको इल्मी मामलात में कोई दिलचस्पी नहीं है, तारीख़ में दिलचस्पी नहीं है, साइंस में दिलचस्पी नहीं है, लेकिन रियासत ने ये सोचा कि अगर अहले इक़्तिदार का कंट्रोल और ज़्यादा पक्का मजबूत करना है, तो ऐसे ड्रामे उसके लिए बहुत कारामद हैं, बहुत मुफीद हैं।
लेकिन डॉक्टर साहब, इसमें यह भी पर्सपेक्टिव आता है, जिस तरह अंग्रेजी में एक मशहूर कहावत है कि people who do not learn from the mistakes of history are forced to repeat them. तो क्या इस तरह के ड्रामों से, इस तरह की हिस्ट्री को देखने से हम कुछ लर्न भी कर सकते हैं?
हाँ, हम बहुत कुछ सीख सकते हैं अगर दुरुस्त हकाइक हमारे सामने रखे जाएं और फिर उनका एक माकूल तजज़िया किया जाए। तो अब मिसाल के तौर पर चलिए, ये टर्किश हिस्ट्री के बारे में हमें क्या पता, और ये वैसे ही फ़र्ज़ी चीज़ है सारी, लेकिन आप हिंदुस्तान को देख लीजिए, मुग़लिया दौर, तो हमें ये बताया जाता कि मुग़लिया दौर का ज़वाल इसीलिए आया कि हम राह रास्त से हट हट गए। हमें ये बताया जाता है कि औरंगज़ेब बहुत पारसा, बहुत रासिख़ुल एतक़ाद था और बड़ा नेक आदमी था, लेकिन उसके साथ फिर धोखा हुआ और यही वजह है कि वो अज़ीम सल्तनत ख़त्म हो गई। लेकिन देखिए, हमें सिर्फ ये ये नहीं बताया जाता कि औरंगज़ेब ने क्या कुछ किया अपने बाप के साथ, अपने भाइयों के साथ, कि फिर उसने जो दूसरे मुसलमान हैं, ख़ास तौर पे जो शिया हैं, उनके साथ क्या जुल्म किया, और बहुत सी बातें हैं जो हमें नहीं बताई जाती हैं। लिहाजा उस तारीख़ से हम क्या हासिल करेंगे? तो यही बात मैं ertugrulghazi के बारे में कह सकता हूँ कि ये ड्रामा तो इतना मकबूल हुआ, लेकिन क्या इससे हमें पता चला कि जो उस सल्तनत उस्मानिया है उसका ज़वाल क्यों हुआ? अब ये देखिए कि यूरोप के साथ जो मुकाबला हुआ, तो ठीक है, वो भी बड़े बहादुर थे, हम भी बड़े बहादुर थे, लेकिन जीत उनकी हुई। क्यों हुई? वो इसलिए कि उन्होंने फिर अक्ल से काम लेना शुरू किया, उन्होंने मुतालिया किया, साइंस का मुतालिया किया, साइंस की ईजादात, साइंस के उसूलों से फ़ायदा उठाते हुए उन्होंने वो फ़ौजी साजो सामान बनाया जिससे आखिर तुर्कों को हराया गया, और इसी वजह से फिर खिलाफत भी ख़त्म करनी पड़ी। मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क को ये खिलाफत ख़त्म करनी पड़ी। तो हाँ, हम सीख तो सकते हैं, तारीख से सीख सकते हैं, लेकिन पहले कुछ सच्चे हकायक तो सामने रखें ना।
डॉक्टर साहब, आपकी इसी बात से एक सवाल डवटेल करना चाहूंगा कि what is the psychology of this saviour mindset, specially in our part of the world, जहां मसीहा के इंतजार में सदियों गुजर जाती हैं, लेकिन हालात, भूख, नंग, मुफलिसी, गुर्बत, ये सब वहीं की वही रहती है।
हाँ हाँ, तो मसीहा का इंतज़ार इसलिए है कि इस तरह आपको कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती है ना, खुद काम नहीं करना पड़ता, बस आप मुसल्ला बिछा दें, गंडा तावीज़ करवाएं, हाथ में तस्बीह रखें और बस कोई मावराई कुव्वत जो है वो आपको अपनी मुसीबतों से छुटकारा दिलवाएगी, सब कुछ ठीक हो जाएगा उसके बाद। मगर होता नहीं ना ऐसे। अब आप देखें जो गरीब लोग हैं वो सबसे ज़्यादा इस तरह के काम करते हैं, मगर गरीब ही रहते हैं। और गरीब मुल्क और जिनकी सोच पसमानदा है बस वो यही काम करते रहते हैं। अब आप मुकाबला कीजिए हमारा यानी कि Pakistan का और दुनिया के जो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं। हाँ, हम उनको बहुत गालियाँ देते हैं, हम उन पर बड़ी लान तान करते हैं, हम कहते हैं कि वो सारे बद अखलाक हैं ये भी, लेकिन हम जाना उधर ही चाहते हैं और कर्जा लेते हैं तो उनसे लेते। कभी यूरोप ने हमसे कर्जा लिया है? आईएमएफ ने कभी Pakistan से कर्जा लिया? तो देखिए, बात यह है कि जो जदीद ज़माना है ये अक्ल और खिरद की बिना पर चलता है, ये साइंस पे चलता है, ये जदीद इल्म पर चलता है और उसका हुसूल इतना आसान नहीं है। उसके लिए आपको बड़ी तगोदौ करनी पड़ती है, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। अगर तो बस आप कोई हाथ में तस्बीह पकड़ के वो सारी चीज़ें हासिल कर सकते जो मगरिब के पास है, तो फिर वो पहले ही हो जाता ना। अब मसीहा देखिए, हमें क्या पता कि किसी दिन आए ना आए, हो सकता है कि आए, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, लेकिन जो कौमें दुनिया में हैं इस वक्त, जो जो मुल्क हैं और जो आ, अपने अवाम को ज़रूरियात ज़िंदगी मुहैया कर सके हैं और उससे ज़्यादा भी और बाकी मुल्कों की मदद करते हैं, वो उनको किसी मसीहा ने नहीं बचाया, वो अपनी मेहनत खुद करके ऊपर उठे हैं। उनके अंदर वो शऊर है, उनके अंदर वो सोच है, वो फिक्र है जो उनको इधर तक पहुंचा सकी है। अब वो जो मजहबियत में डूबे हुए हैं और मजीद उसमें डूबे जा रहे हैं, तो उनका अंजाम तो फिर कोई इतना अच्छा नहीं होगा।
इस आर्टिकल में आपने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इस्तिलाह कल्चरल नॉस्टैल्जिया का जिक्र किया है, इसको प्लीज एक्सप्लेन कीजिएगा, what does it actually mean?
<laughs> हाँ, नॉस्टैल्जिया एक खासा सकील लफ्ज़ है अंग्रेज़ी का, तो इसकी मैं तशरीह करना चाहूँगा। तो देखें, आ, हम सबको बीते हुए दिन याद आते हैं और हम आ, खुश होते हैं और एक दिल में कलक भी होता है कि आय है वो क्या ज़माने थे। अच्छा, तो ये तकरीबन डेढ़ सौ दो सौ साल पहले की बात है कि एक स्विस स्विट्ज़रलैंड के डॉक्टर ने कुछ मरीज़ों की तशख़ीस की और वो ऐसे लोग थे, वो सिपाही थे, स्विट्ज़रलैंड आर्मी, स्विस आर्मी के सिपाही थे जो मुल्क से, अपने मुल्क से बहुत अरसे तक दूर रहते थे और उनको अपना मुल्क बेहद याद आता था। यहाँ तक कि वो आ, वो आ, तकरीबन हर चीज़, हर दूसरी चीज़ को छोड़ देते थे। तो ये मर्ज़ में में मुब्तला थे। तो उस मर्ज़ का नाम नॉस्टैल्जिया रखा गया, यानी कि जब माजी की याद आपको हद से ज़्यादा सताए तो उसे नॉस्टैल्जिया कहते हैं। अच्छा चलिए, अगर हद से ज़्यादा नहीं कुछ सताए तो ठीक है, हम सब पुराने गाने सुनते हैं और उससे लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, तो वो भी एक तरह का नॉस्टैल्जिया। मगर जब समाजी तौर पर, इज्तिमाई तौर पर नॉस्टैल्जिया एक हद से बढ़ जाता है, तो तब मैं कहूँगा कि वो मुआशरा कल्चरल नॉस्टैल्जिया में मुब्तला है। तो बस वो माजी के ख्वाब देखता है। अब माजी खुदा जाने उसकी असल हकीकत क्या थी। अब मिसाल के तौर पर हम इस्लाम की अज़मतों को याद करते हैं, वो बीते हुए दिनों को याद करते हैं और उसमें कहीं कुछ सच्चाई हो सकती है और कहीं तो बस वो मनगढ़ंत है, बनावटी है, अपने दिमाग का इख्तरा है। जैसा कि ये ertugrulghazi है, तो जैसा कि इसमें कोई आ, हकीकत नहीं है कि कोई ऐसा शख्स था जिसने ये ये जंगें लड़ी, उसकी ये ये फतूहात थी, ये तो बनावटी चीज़ें हैं। मगर अब वो हमारे अंदर दाखिल कर दी गई है। ये ertugrulghazi बना तो था, ड्रामा का सिलसिला बना था टर्की के लिए, लेकिन वो अब यहाँ लाया गया और हमें ये बताया जा रहा है कि ये हमारी तारीख है, हम पाकिस्तानियों की तारीख हम जोड़ रहे हैं टर्की के साथ। अब ये तो एक जुल्म है ना, क्योंकि वो हमारी तारीख है नहीं। हम ना उनकी ज़बान जानते हैं, ना उन, इन, उनका लिबास हमारा लिबास है, ना हमारे तौर तरीक़े और उनके तौर तरीक़ों में कोई मुमासलत है। लिहाजा ये कल्चरल नॉस्टैल्जिया से ज़्यादा है। ये एक, मैं कहूँगा कि एक समाजी मर्ज़ है जिसमें हम मुब्तला हैं, क्योंकि हम अब तक ये तय नहीं कर सके, पाकिस्तानी सरकारी तौर पर ये तय नहीं कर सके कि हम हैं कौन। अब ये मसला इंडिया में नहीं है। इंडिया के लोगों का ये है कि हम उसी धरती के हैं, कि हम उधर ही, कि हमारे आबा अजदाद इधर ही के हैं, और कि सिविलाइजेशन, बल्कि जो इंतहा पसंद है वो तो कहते हैं कि तमाम तहजीब तहजीब तहजीबें यहाँ पर शुरू हुई थी। खैर वो तो इंडिया का मामला है, उधर भी एक तरह का कल्चरल नॉस्टैल्जिया है, मगर हम ये नहीं तय कर पाए कि हम क्या अरब हैं। तो कभी हम ऐसे करते हैं कि जुब्बा पहन लेते हैं, सर पे वो हाला रखते हैं, और यहाँ तक ये दीवानगी आ चुकी है कि हम नंबर प्लेट्स में अल Pakistan लिखते हैं। अब ये मज़े का खेज बात है, अब अरबी में पे नहीं है, आप हम सब जानते हैं, तो Pakistan कर दिया। This is complete nonsense. या पंजाब कर दिया। तो ये एहसास कमतरी में हम मुब्तला हो गए हैं, जो कि एक एक बीमारी है। हमें कोई कमतरी का एहसास नहीं होना चाहिए। इस दुनिया में सारे लोग एक जैसे हैं। जो पंजाब में पैदा हुआ, जो सिंध में पैदा हुआ, जो गिलगित में पैदा हुआ या या लंडी कोतल में पैदा हुआ, सारे एक हैं।
इस आर्टिकल में आपने रिचर्ड the lion heart का भी जिक्र किया है, हिंदुत्व की जो फंडामेंटलिस्ट फिलॉसफी है उसको भी बयान किया है, डोनाल्ड ट्रंप का भी जिक्र किया है। तो क्या आपको लगता है कि वेस्ट भी कल्चरल नॉस्टैल्जिया का शिकार है कहीं ना कहीं?
कल्चरल नॉस्टैल्जिया तो हर जगह है। हाँ, आ, आप देख लीजिए, ये जो रिचर्ड the lion heart है, तो ये तो एक हज़ार साल पहले की बात है। तो ये आ, किंग रिचर्ड था, जिस जो बड़ा बहादुर समझा जाता था और जिसका जिसके बारे में ये कहता था कि एक तलवार की एक वार से वो मुसलमान की गर्दन उड़ा देता। तो ये जैसा कि हमारे यहाँ अब ertugrul हो गया, वैसे एक हज़ार साल पहले ये बरतानिया में था, इंग्लैंड में था खुसूसन।
उसके बारे में भी ये कहा जाता है कि ये बड़ा दाना सियाना शख्स है और बड़ा दूरंदेश है और बड़ा मुनसिफ भी है, रहम दिल भी है, लेकिन दुश्मनों को ये नहीं छोड़ता। तो बिल्कुल वही सिफात जो ertugrul के साथ मंसूब की गई हैं। इसी तरह से आप देखें कि अब इंडिया में शिवाजी की तलवारें बिकने लगी हैं। तो जैसा कि Pakistan में हम देखते हैं, वो अभी मैंने कुछ वक्त पहले ये वीडियो देखी, उसमें छोटे बच्चे हैं और ये सिराइकी गांव है कोई, जनूबी पंजाब का कोई है, और उधर ये बच्चे तलवारें बनाकर एक दूसरे के साथ मुकाबला कर रहे हैं। और जब जब इंटरव्यू किसी के पास एक स्मार्टफोन है, उसने किसी बच्चे से पूछा कि ये तलवारें किस लिए हैं, तो वो कहते हैं कि इससे हम काफिरों की गर्दनें काटेंगे। तो <laughs> ठीक है, काफिरों की गर्दनें काटेंगे, अब काफिर कौन, वो तो आजकल पता ही नहीं चलता ना कि कौन काफिर है कौन नहीं है। उधर कराची में नारे लग रहे हैं शिया काफिर शिया काफिर, तो उनकी गर्दनें काटेंगे या पता नहीं किसकी काटेंगे, खुदा जाने। लेकिन ये तलवारें फिर एक दूसरे पर भी इस्तेमाल होती, और यही वजह है कि हमारा समाज में इतनी बदनज़मी है, इधर खुदकुश हम हमले सैकड़ों क्या हज़ारों के हिसाब से हुए हैं, इधर मुसलमान मुसलमान का के खून का प्यासा बना है, क्योंकि ये एक जंगजू कैफियत हम पे तारी की गई है। तो हाँ, इंडिया में भी अब ये मर्ज ज़रूर है। शिवाजी उसको एक हीरो के तौर पे रखा गया है, उसकी तलवारें, उस मॉडल की तलवारें, उस किस्म की तलवारें बनाई जा रही हैं, बेची जा रही हैं। तो ये बीमारी हर तरफ है, मगर हमारे यहाँ शायद कुछ ज़्यादा है।
डॉक्टर साहब, आपका आर्टिकल पढ़ के और अभी आपकी बातें सुन के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल मेरे जहन में आ रहा है, और वो ये कि why do intellectual movements fail to prosper in our part of the world including Pakistan? अक्सर हम लोग मुल्लाइयत को इसकी वजह समझते हैं, but don't you think intellectuals in our country are timid and have a don't care attitude? जो मौलवी है या मुल्ला है वो लोगों को ज्यादा अप्रोचेबल और पैशनेट नजर आता है vis-a-vis intellectuals which are hard to approach. What's your point of view on this?
हाँ, तो ऐसे है कि चंद रोज़ पहले हायर एजुकेशन कमीशन के चेयरमैन तारिक बनूरी ने यूनिवर्सिटी के प्रोफेसरान और कुछ स्टूडेंट से ये पूछा बड़े मजमे में, बताइए Pakistan में कौन सा फिलोसोफर है, कोई पाकिस्तानी फिलोसोफर का नाम बताएं।
उधर खामोशी छा गई। There is no Pakistani philosopher. किसी एक ने कहा अल्लामा इकबाल। अरे भाई, अल्लामा इकबाल तो 1938 में फौत हो गए, तो उसके बाद क्यों नहीं है Pakistan में? वजह यह है कि यहाँ सोच की आज़ादी नहीं है। फ़लसफ़े के लिए दिमाग को खुला छोड़ना पड़ता है। उसके ऊपर जो कदगने हैं, जो कैद हैं, वो उसके होते हुए कोई शख्स फिलॉसफी नहीं कर सकता। और यही बात मैं कहूँगा दूसरे मज़ामीन के बारे में भी, उस, उस पर भी ये बात सादिक आती है, अगरचे इस हद तक नहीं, कि जब तक कोई आज़ादी ना हो, सोचने की आज़ादी ना हो, और जब हर चीज़ को मज़हबियत के साथ, मज़हब के साथ जोड़ा जाएगा, तब तो इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट नहीं हो सकती। अब आप मुकाबला कीजिए इंडिया और Pakistan का, वहाँ हज़ारों अच्छे साइंसदान हैं, यहाँ आटे में नमक के बराबर है। और साइंसदान से मेरा मतलब ये कि वो जो फिजिकल साइंसेज में और वो जो सोशल साइंसेज में क्यों है, इसलिए कि हमारे बच्चों को एक इतना बोझ के तहत रखा जाता है कि अक्सर और बेशतर के दिमाग जो है वो शादुल्ले के चूहे के बराबर हो जाते हैं। वो जो टोपी पहनाई जाती है, लोहे की टोपी पहनाई जाती, वो हमारे बच्चों को पहनाई पहनाई गई है। और यही वजह है कि इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट यहाँ नहीं हो सकी। तो अच्छा, ये अब की बात नहीं है। देखिए, इस्लाम में अच्छे दौर भी आए हैं, बुरे भी। जो अच्छा दौर था वो नवीं से लेके तीर-, तेरहवीं सदी तक का था, जब यूनान की तहजीब, यूनान के फ़लसफ़ियों का तरीक़ाकार, लॉजिक, मंतिक, अक्ल, इसको कबूला गया और इसको खिलाफ इस्लाम नहीं समझा गया। It was not considered anti Islamic. जो मुतज़िला तहरीक चली थी उसमें ये था कि हाँ, हम ईमान भी रख सकते हैं, अक्ल भी रख सकते हैं। लेकिन जैसे जैसे आप आगे चलते जाते हैं और इमाम गज़ाली का वक्त जब आया तो फिर इसको, इस सोच को मुस्तरद किया गया। ये कहा गया कि ये जो यूनान से आई हुई चीज़ें हैं ये सारी की सारी गलत है, ख़िलाफ़ इस्लाम है। और यही बात तो अल्लामा इकबाल भी मानते थे। वो कहते थे कि ये जो यूनान से आई हुई चीज़ है ना, ये असल इस्लामी नहीं है। और अब ये अल्लामा इकबाल का कहना है कि आज़ादी अफ़कार है इबलीस की ईजाद, आज़ादी अफ़कार है इबलीस की ईजाद। चेक कर लीजिए, ये वाकई उन्होंने आ, लिखा है। लिहाजा Pakistan में और इस बर्रे सग़ीर के मुसलमानों में कोई फ़लसफ़ा नहीं जन्म ले सका और न ही साइंस या इल्मियत। तो अब इससे हमें निकलना है और वापस उस ज़माने पे जाना है जब दिमाग खुले होते थे, मुसलमानों के दिमाग खुले होते थे, तभी जाके मामला कुछ बेहतर हो सकेगा।
आखिरी सवाल डॉक्टर साहब मेरा ये है कि आपकी कोई सजेशन है, कोई एडवाइस है इस माइंडसेट के हवाले से, इसको कैसे हम चेंज कर सकते हैं, बेहतर कर सकते हैं, एनहेंस कर सकते हैं और अपनी सोसाइटी को ग्रूम कर सकते हैं?
हम्म, देखिए, मेरे पास कोई जादू की छड़ी नहीं है, लेकिन अगर आप दूसरे मुल्कों की तरफ एक नज़र डालें तो वो कितनी दूर तक पहुंच चुके हैं। अब आ, मिसाल के तौर पर मरीख के गिर्द पांच मुल्कों के खलाई जहाज़ गर्दिश कर रहे हैं और उसमें इंडिया भी है और यूएई मुत्तहिदा अरब इमारात भी हैं। अगरचे वहाँ जो रॉकेट था वो जापान से लॉन्च हुआ और काम उनका शायद इतना ज़्यादा नहीं हो, लेकिन फिर भी उनकी सोच वहाँ तक पहुँची है, जबकि हम माजी में फंसे हुए हैं। तो मेरे पास, जैसा कि मैं अर्ज़ किया, मेरे पास कोई जादू की छड़ी तो नहीं है, लेकिन अगर यहाँ तालीम को हम दुरुस्त कर सके और उन्हीं खतूत पे तालीम दी गई Pakistan में जैसा कि बाकी दुनिया में है, तो फिर यकीनन हम उसी तरह के हो जाएंगे, उसी रफ्तार पे हम तरक्की कर सकेंगे, क्योंकि हमारे जीन्स और बाकी दुनिया के जीन्स में तो कोई ऐसा फ़र्क तो है नहीं ना। बात सारी ये है कि हमारी जो तालीम और तरबियत होती है ये बाकी दुनिया से बहुत मुख्तलिफ हो गई है, और शायद अब ये जो वाहिद कौमी निसाब बना है और जब इस पर अमल होगा तो हम और ज़्यादा मुख्तलिफ हो जाएंगे। ये नहीं कि हम कोई ज़्यादा अच्छे इंसान बनेंगे। यहाँ जो जितनी चोरी चकारी, चीटिंग और दरोगोई और सारी जो ख़राबियाँ हैं वो तो अपनी जगह पे हैं, लेकिन जो जदीद सोच है, साइंस और जदीद उलूम, इन सब से हम बस अब कट जाएंगे अगर हमने अपनी तालीम को ठीक नहीं किया, जो कि हो सकता है। उसके लिए कोई या बड़ी रकम नहीं चाहिए, उसके लिए महज सोच चाहिए, सही सोच चाहिए, और उस तक पहुंचने के लिए हमें काफ़ी वक्त तक जद्दोजहद करनी होगी।
Thank you doctor साहब, it's always a pleasure to talk to you.